हेलो फ्रेंड्स, आज हम आटे के मोमोज़ बनाते हैं। देखिए, इसमें सारी सब्जियाँ जो भी आपके पास अवेलेबल हो आ, मैंने ली हुई है पत्ता गोभी, शिमला मिर्च, टमाटर, प्याज, पत्ता गोभी, धनिया और आ, सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है वो है सोयाबीन के चंक्स। इनसे मज़ा आ जाता है, फ्लेवर बहुत ही अच्छा बनता है। चंक्स को पहले भिगा देना है और उसके बाद जाली में छान लेना है। इसके बाद आप देख रहे होंगे कि सिंपल वाला आटा जिसकी हम रोटी बनाते हैं, एक सॉफ्ट डो हमें तैयार कर लेना है। थोड़ा सा ध्यान रखें, अच्छे से टेस्ट को इन्हांस करने के लिए उसमें नमक भी डाल दें और उसको थोड़ी देर छोड़ दें, कम से कम पंद्रह मिनट छोड़ दें। उसके बाद आटा बिल्कुल तैयार हो जाता है। जैसे सेट होने के लिए, रोटी बनाने के लिए भी हम आटे को सेट करते हैं। उसके बाद आप उसकी छोटी छोटी लोइयाँ बना लीजिए। ध्यान देने वाली बात यह है कि ये लोइयाँ सूख ना जाए, आप अपने हाथ में थोड़ा सा तेल लगा लीजिएगा और उनको रख दीजिएगा ढक कर। अब जो हमने सब्जियाँ काटी थी बारीक बारीक मोमो की फिलिंग के लिए, अब हम उसमें अपनी मसालदानी में से जो भी आइटम पसंद हो, मैंने डाला है नमक, मिर्च मिर्च, काली मिर्च पाउडर और जीरा, हींग, सभी चीज़ें जो भी हम नॉर्मल सब्जी में इस्तेमाल करते हैं वो सब हमने इस उसको छोटी कढ़ाई में, नॉर्मल वाली कढ़ाई में आप इसको थोड़ा सा फ्राई कर लें, तेल डालकर छौंक लें और उसके बाद थोड़ी देर चलाएँ। बहुत ज़्यादा ओवर कुक मत कीजिएगा क्योंकि मोमोज़ में अच्छा लगता है थोड़ा थोड़ा स्वाद आना चाहिए सब्जियों का। वो आप देख रहे होंगे छोटी छोटी लोइयाँ बना के जो हमने उनकी छोटी छोटी चपाती स्टाइल हमने आ, उनको बेल लिया है। कभी हम होली में जिस तरह से गुजिया बनाते हैं उसी तरह से आप इनकी शेप बना लीजिए। आप देख रहे होंगे जैसे वीडियो में दिखाया गया है किस तरह से गुजिया वाली शेप में भरने के बाद उसको दोनों तरफ से जो उसके दोनों कॉर्नर होते हैं ओवरलैप करके अपने थंब के यानी कि अपने अंगूठे के ऊपर से आप उसको चिपका दीजिए। आटे की जो फिलिंग, आटे में जो हम मोमोज़ बना रहे हैं उसमें हमें किसी पानी की ज़रूरत नहीं है उसको चिपकाने के लिए, वो नॉर्मल भी पानी से, नॉर्मल भी बिना पानी के अच्छे से चिपक जाता है। अब सारी लोइयाँ अलग अलग डिज़ाइन से जैसा आपको पसंद हो, मैंने दो तीन डिज़ाइन की बनाई हुई है, आप भी तैयार कर सकते हैं। और ध्यान देने वाली बात यह है कि जो आपको बेलना है, मीन्स जब आपने उनकी छोटी छोटी चपातियाँ बेलनी है, जो लोई बनाई थी हमने, तो ध्यान रखना है कि बीच में से थोड़ा मोटा होना चाहिए और साइड से पतला, क्योंकि उनको जब हम मिलाएंगे तो वो साइड से मोटा नहीं होना चाहिए। जब हम उनको स्टीम बेक करेंगे तो वो कच्चा नहीं रहना चाहिए, तो साइड्स पतले होनी चाहिए और बीच में से थोड़ा मोटा, जो कटोरी स्टाइल का आप बना दें, जैसे आप आलू का पराठा बनाते हैं तो उस समय भी ध्यान रखते होंगे कि हमारी फिलिंग चारों तरफ से फैलनी चाहिए। अब ये हमारी मोमोज़ तैयार हो चुकी है। आप लोगों इसको मैं दो तरीके बताऊँगी आपको, इसको स्टीम बेक वाले और फ्राइड मोमोज़। बहुत लोग फ्राइड मोमोज़ क्या करते हैं, पहले स्टीम बेक करते हैं, उसको बाद में फ्राई करते हैं। लेकिन आप ये मेरा नया तरीका देखकर दंग रह जाएँगे और स्वाद में ये बहुत ही लाजवाब होंगे। जैसा कि आप देख रहे होंगे, मैंने सारी मोमोज़ के जो मोमोज़ हैं वो तैयार करके रख लिए हैं। इसको हमने टू पार्ट्स में डिवाइड कर लिया है। एक तो हम स्टीम बेक करेंगे और एक को हमें आ, उसमें आ, जैसे शैलो फ्राई, मन शैलो फ्राई भी नहीं, बहुत कम ऑयल। मैंने इसमें मुश्किल से दो चम्मच ऑयल डाला हुआ है, रिफाइंड ऑयल है। इसको चारों तरफ फैला रही हूँ जिससे कि जब हम इसके ऊपर मोमोज़ रखें तो उनकी परत अच्छे से सिक जाए। तो अब आप देख रहे होंगे मैंने मोमोज़ इसके ऊपर डाल दिए हैं। गैस को बहुत ध्यान रखना है, बिल्कुल लो फ्लेम होनी चाहिए, ज़्यादा हाई फ्लेम में आपके मोमोज़ जल सकते हैं और चिपकने का भी डर होगा। बिल्कुल लो फ्लेम पर, लो मीडियम भी नहीं, लो फ्लेम पर आप इसको रखेंगे। थोड़ी देर आप रखिए तो जिस तरह से पराठों में से आवाज़ आती है ऐसे ही इसमें भी आवाज़ आएगी। हमें डीप फ्राई बिल्कुल भी नहीं करना है और ध्यान रखिएगा, जैसे ही हमने इनको रखा, एक मिनट, सिर्फ एक मिनट आपने लो फ्लेम पर इनको रखना है और घड़ी देखते रहिएगा। एक मिनट के तुरंत बाद आप इसमें कमाल की चीज़ दिखाऊं मैं आपको, आप देखेंगे कि इसमें मैं साइड से थोड़ा सा पानी डाल रही हूँ। पानी डालने से क्या होगा, जो तेल है वो बहुत ज़ोर से आवाज़ करेगा। जैसे होता है ना, तेल के ऊपर आप पानी डालें तो वो तड़तड़ की आवाज़ करता है। तो जैसे ही वो आवाज़ करेगा, उसकी आवाज़ को हमें थोड़ा सा दूर रह के करें जिससे आप तक चींटे ना पहुंचे। आप देख रहे होंगे मैंने एक कप के करीब इसमें पानी डाल दिया है उसी तेल में। अब बहुत ध्यान से आप इसके ऊपर एक लिड ढक देंगे। लिड जो रखेंगे वो फुल कवर होना चाहिए, इसके ऊपर जो ढक्कन होगा वो दूर तक नहीं रहना चाहिए, मतलब कम नहीं होना चाहिए। आप देख रहे होंगे कि उसमें उबाल भी आ गया डालते ही पानी के विद इन थर्टी सेकेंड्स वो पानी जो है, क्योंकि हम कम डालेंगे, बहुत ज़्यादा पानी नहीं डालना है। अब देखिए वो इस तरह से पानी, तेल तो है, तेल से वो नीचे से बहुत अच्छे सिक चुके हैं। अब बाद में आप देखेंगे कि कितना सुंदर कलर उनका हो चुका है और वो खाने में बहुत ही लाजवाब होंगे। दूसरी तरफ दूसरी गैस के चूल्हे पर हमने कढ़ाई रखी है, कढ़ाई में हमने पानी रखा हुआ है। अब इसको बॉईल करेंगे और इसके ऊपर मैंने जाली रखी है। अगर आपके पास कोई रिंग या कोई और चीज़ हो जिसके ऊपर आप मोमोज़ रख सकते हो, छन्नियाँ भी आती हैं, आप उनको इस्तेमाल करें। मैंने ये जाली है मेरे पास स्टील की, उसको इस्तेमाल किया है। पानी नीचे से उबल रहा है और जाली के ऊपर हमने सेकंड पार्ट वाले मोमोज़ रख दिए हैं और साथ में ही हमने कढ़ाई को भी तरीके से फुल ढककर छोड़ दिया है।
ये वाला जो कढ़ाई वाला पोर्शन है, इसको कम से कम 10 मिनट आप सिम गैस पे आप पकाएँगे। अब गैस को इसको लो मीडियम फ्लेम पे रखना है, ध्यान दीजिएगा लो मीडियम फ्लेम। और हमेशा आ, हमेशा वो वाला बर्तन रखिएगा जो कढ़ाई को फुल कवर कर सके। मैंने ट्राई किया था, छोटी वाली थाली भी रखी थी, लेकिन उसमें से सारी भाप बाहर निकल रही थी। आपको दिख रहा होगा फ़ोटो में वो वाले मोमोज़ पक चुके हैं जो फ्राइड थे, और मैंने इनको ऑपोजिट पोर्शन में आपको दिखाने के लिए कि कितना सुंदर, कितना अच्छा कलर आया है। और ये खाने में बहुत बहुत यमी लगते हैं, बहुत ही टेस्टी लगते हैं। जैसे ही आप देख रहे होंगे कि ये आ, देखो साइड वाले भी जो हमारे उबल रहे हैं, दस मिनट हो चुके हैं। अब हमने गैस को ऑफ कर दिया है और ऊपर से हमने उसको भी हटा दिया है थाली को, और हम इनको पलट के देख रहे हैं। कभी-कभी कोई चिपक भी जाता है तो उसकी कोई फ़िक्र करने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन आपके मामो मोमोज़ बिल्कुल पककर तैयार हो गए हैं। अब हमें इनको साइड में प्लेट में सर्व करना है और हम इनको निकाल के रख लेंगे, क्योंकि ये सिर्फ स्टीम है, स्टीम बेक है, और दूसरे वाले हमारे सेमी फ्राइड हुए, यानी कि हमने उनको बहुत फ्राई नहीं किया है, शैलो फ्राई किया था थोड़ा सा, जैसे हम छौंक में तेल डालते हैं उसको डालकर इस्तेमाल किया है। तो मेरे चैनल को लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा और शेयर कीजिएगा। रेसिपी आपको कैसी लगी आप अपने कमेंट्स में मुझे ज़रूर बताइएगा। मिलेंगे दोबारा किसी नई रेसिपी के साथ। Have a nice day.